प्रिति जहाँ इस वक्त की बड़ी खबर बीपीसी सुक्षक भरती को लेकर सामने आ रही है दरसल बीपीसी ने बड़ा फ्रासला लिया है नोटिस करके जानकारी दी है दरसल बीपीसी सुक्षक भरतियों के लिए अभी डॉकुमेंट्स वेडिफिकेशन का काम चल रहा है आ हले या डॉकुमेंट्स वेडिफिकेशन का काम 12 सितंबर तक थे लेकिन अभी यर्टियों को ध्यान में रखते हुए इस डेट को फिर से एक बार बढ़ा दिया गया था 14 सितंबर यानि कि आज तक बीपीसी सुक्षक भरती के जो कैंडिडेट्स हैं वो डॉकुमेंट्स व काम कम्प्लीट नहीं करा रहा है उनके लिए यह बड़ा फैसला लिया है दरसल लॉकुमेंट्स वेडिकेशन का काम उसे एक दिन और बढ़हा दिया गया है 15 सितंबर यानि की कल तक सिक्शक अभियरती अपने डॉकुमेंट्स वेडिफिकेशन का काम जो शो हैं वो करवा स की तारीच को लेकर BPSC ने बड़ा फैसला लिया है BPSC ने to Reports verification की तारीच को बढ़ा दिया है डाकूमेंट की date को एक दिन आगे बढ़ा दिया है पहले यह तारीच 14 सितम्वर थी और अब यह तारीच जो है वो 15 सितंबर तक हो गई है यानि कि अब उसे एक दिन और बढ़ा दिया है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर भी कि किस तरीके से बीपेसी के ओफिशल वेबसाइड बीपेसी.bis.nic.in पर ये नोटिस जो है वो जारी किया गया है और ये एहम जानकारी दी गई है कि अब तक जिन छात वहीं ये तमाम नोटिस में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गई सारी चीजे जो है वो लिखी हुई और इसमें यह भी लिखा है कि 4 सितंबर से 14 तक समय निर्धाई था और जिन अभियर्थियों का दस्तवे सत्यापन उक्ततीतियों के बीच हुई यानि कि इस बीच में किसी कारण से नहीं हो पाया है या उन्होंने नहीं कराया है तो वैसे अभियर्थी अपने ओनलाइन आविदन में पहले से भड़े गए स्थाई पता के अनुसार जो जिला उनका है उसके द्वारा 15 सितंबर तक खुद आप आ सकते हैं और अपने जो भी डोकुमेंट्स है उसका वेडिफिकेशन करा सकते हैं और वहीं आपको यह भी बता दे कि इसमें साफ तोर से यह भी लिखा हुआ है नोट के साथ कि निर्धारित तीथी के उपरांत यानि कि इसके बाद किसी तरह की कोई भी डेट में विस्तार जो है वो नहीं किया जाएगा अभियर्थियो काम जो है वो करवाई और फिर इस चीज को आप कंफर्म कीजे अभी तक आयोग ने यह भी कह दिया कि इसके आगे कोई डेट जो है उसे नहीं बढ़ाया जागा देगे पूरे तरिके से यहम जानकारी आयोग ने दी है और नोटिस जारी करके यह जानकारी दी है चैनल को लिखने के लिए आपका धन्देबाद